आ, किसी ने मुझे पूछा था कि कौन सी dasha malefic होगी, और एक टॉपिक और था, आज हम लोग मंत्रों को कवर करने वाले थे, राइट?
हाँ जी।
हाँ, तो अब जब malefic की बात करता हूँ तो सबसे पहले आप में से कोई मुझे बताएगा कि कौन सी dasha malefic बन सकती है और क्यों?
त्रिशडा की dasha है malefic हो जा सकती है थ्री सिक्स एट और ट्वेल्व की।
ठीक है, अच्छा, हमने कुछ दिनों पहले एक बेसिक चार्ट लेता हूँ, ब्लैंक चार्ट ही ले लेता हूँ, वैसे भी अभी हम लोग आगे बढ़े ही नहीं है, किया था हमने, ठीक है, ओके। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस चार्ट की बात करूं तो किसी भी चार्ट में ट्वेल्व हाउसेस होते हैं, तो क्या हाउसेस के हिसाब से दशाएं विपरीत होंगी?
नहीं सर, वो तो मून के जिस नक्षत्र में रहेगा वहां से चलेगी।
अब ये मेरा फर्स्ट हाउस है, this is second, this is third, this is fourth, this is fifth, this is sixth, seventh, eighth, ninth. आप में से कितने लोगों की फर्स्ट हाउस की dasha चल रही है? फर्स्ट हाउस के लॉर्ड की, जिसका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है प्लीज म्यूट कर लीजिए।
नहीं।
आप लोगों में से किसकी फर्स्ट हाउस के लॉर्ड की dasha चल रही है? एनीबॉडी?
No sir.
किसी की फिफ्थ हाउस की लॉर्ड की dasha चल रही है? किसी की नाइन्थ हाउस की लॉर्ड की dasha चल रही है? किसी की फोर्थ, सेवन, किसकी नाइन्थ हाउस की लॉर्ड?
Yes sir, yes sir.
सर जैसे फिफ्थ हाउस की चल रही है सर।
नहीं सर, फर्स्ट हाउस की चल रही है।
नाइन्थ हाउस की चल रही है अभी जुपिटर।
हाँ, आपकी फिफ्थ हाउस की चल रही है, राइट? तो वहां पे नंबर कौन सा लिखा है? नौ लिखा है कि बारह लिखा है?
कुंभ लग्न, अरे कुंभ राशि।
सर जुपिटर की किसकी चल रही है?
सर मेरा फर्स्ट एंड एट्थ
किसने जुपिटर कहा था? फिफ्थ हाउस किसने कहा था?
रवि।
सर मेरा नहीं sir, ninth house Jupiter, कर्क लगन।
अच्छा, ninth house, ninth house Jupiter कौन सा लग, यहाँ पे कर्क लगन ना?
सर नाइन्थ हाउस में ट्वेल्थ नंबर। हाँ जी।
अच्छा, तो यहाँ पे बारह नंबर आया, तो यहाँ बारह नंबर आया तो यहाँ पे नौ नंबर आया, तो आपका मैं नहीं मानूंगा नहीं, ठीक है। Anybody else?
Sir मेरा फर्स्ट एंड एट्थ हाउस का चल रहा है सर।
हाँ, तो एट आ गया, नहीं मानूंगा।
मार्स।
एनीबडी जिसका छह आठ बारह नहीं आता हो?
सर नाइन्थ और टेंथ का चल रहा है जी।
ठीक है, आपका नाइन्थ और टेंथ का चल रहा है। और कोई? और कोई
सर टेंथ और eighth, sorry six and eight.
sir कुंभ राशि है, Fifth house में राहु mahadasha है तो उसको कंसीडर कर लेंगे।
जिसका भी dasha लॉर्ड छह आठ बारह से संबंध नहीं बनाता हो, केंद्र या त्रिकोण से बनाता हो, उनमें से कोई और ये भी ना आ जाए, उपचय भाव भी ना आए।
सर नौ दस का बारह में बैठा है जी।
ठीक है, नौ दस का बारह में बैठा है। अब हमें ना दो तीन चीजें समझनी होगी। जैसे आपका क्वेश्चन था कि किसकी दशा malefic होगी, मैंने ऐसे चार्ट भी देखे कि लगनेश लगन में बैठा है और दशा malefic है, उसको तकलीफ हो रही है। और मैंने ऐसे चार्ट भी देखे जहां पे एट्थ हाउस, ट्वेल्थ हाउस और सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड है जिसकी दशा चल रही है, वो दशा अच्छी जा रही है। तो एक क्वेश्चन उठता है, या तो ये सब जो बनाया गया ये झूठ है, राइट, और अगर ये सच है तो ऐसा क्यों? ये सबके दिमाग में उठेगा, लॉजिकल है, राइट। कई बार मुझे लोग बोलते हैं यार ये एस्ट्रोलॉजी का सब डपोस, मतलब जो उसका रिजल्ट जनरेट नहीं कर पाते वो यही कहेंगे ना, है कि नहीं? अब मैं आपको बताता हूं, कभी भी जब आप किसी दशा के लेवल को चेक करना आपको, तो इसको ना कुछ बेसिक रूल्स फॉलो कर देना।
जी सर।
सबसे पहले पहला रूल मैं लिखना चालू कर रहा हूं, आप लोग ध्यान से समझने की कोशिश करना, बाकी आप लोग को वीडियो ये सब तो मिल ही जाएगा। पहला रूल, दशा लॉर्ड कहाँ बैठा है, क्लियर यहाँ तक? मतलब कौन से हाउस में बैठा हुआ है, ठीक है। थंब रूल, अगर वो छह आठ बारह में बैठा है तो कॉशन है। सेकंड रूल, dasha lord के हाउसेस कौन कौन से है। अगर वो छह आठ बारह है तो फिर से कॉशन है। इसका मतलब समझो कहाँ बैठा है, मतलब प्लैनेट खुद कहीं बैठा है। और जैसे जुपिटर, आपकी कुंडली में जुपिटर बैठा है लगन में, लेकिन जो उसके हाउसेस है वो छह है या आठ है या बारह है, तो ये सेकंड पॉइंट हो गया।
हम्म।
ठीक है, थर्ड पॉइंट, dasha लॉर्ड का नक्षत्र स्वामी कौन है। फिर से अगर उसका नक्षत्र स्वामी का संबंध छह आठ बारह से आता है तो तो कॉशन है,
क्वेश्चन।
क्वेश्चन।
कॉशन मतलब क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट, dasha lord, dasha lord के साथ कौन बैठा है, जो प्लैनेट बैठा है, अगर वो छह आठ बारह में आता है तो फिर से कॉशन है।
क्वेश्चन।
क्वेश्चन नहीं, caution, C A U T I O N, मतलब हमें इसको देखना पड़ेगा।
क्वेश्चन।
मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बड़े अक्षरों में कॉशन, प्रिकॉशन का कॉशन।
सर इसमें कोई ना कोई सिचुएशन तो बन जाएगी, इतनी सारी situation क्या।
yes yes yes, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मैं बताने जा रहा हूँ, प्लीज बताने जा रहा हूँ प्रॉब्लम कहाँ से होती है, हम लोग क्यों remedy में बीट हो जाते हैं, हम केवल एक ही आयाम पकड़ते हैं। यही तो मैं आपको बताने की चेष्टा रख रहा हूँ। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप, dasha lord, dasha lord का संबंध राकेश से कैसा है? राकेश को तो आप जानते ही होंगे, राकेशम
हाँ जी।
जी सर।
विथ राहु केतु शनि मंगल कैसा है? ठीक है, और सबसे अंत में dasha लॉर्ड पे दृष्टि किसकी है, ये एज ए मिनिमम देखना है।
दृष्टि किसकी है? कुछ भी हो, इनमें से कुछ भी हो, रेमेडी का थंब रूल क्या कहता है? रेमेडी का थंब रूल क्या कहता है?
दशानाथ।
remedy जिस dasha lord का fasting और चैंटिंग।
Dasha lord fasting, बैलेंसिंग।
सर मैंने बहुत अप्लाई किया है, बहुत तगड़ा काम करता है ये। मैं आप लोग को फिर से कह रहा हूं, आंख बंद करके नहीं कह रहा हूं। थंब रूल क्या है? dasha lord,
dasha lord के fasting,
fasting और चैंटिंग।
मंत्र जाप, मंत्र जाप, चैंटिंग।
थंब रूल कुछ भी हो, आंख बंद करके। अब हम कंडीशनल जाएंगे। dasha लॉर्ड अगर छह आठ बारह का स्वामी है या छह आठ बारह में बैठा है तो ये हाउस एक्टिव हो जाएंगे डायरेक्टली इनडायरेक्टली, ठीक है।
हम्म हम्म।
dasha लॉर्ड का नक्षत्र स्वामी, dasha लॉर्ड का नक्षत्र स्वामी का संबंध अगर छह आठ बारह से, तब वो हाउसेस एक्टिव नहीं होंगे। लेकिन पहले समझो बात को, पहले दो केस में क्या होगा? पहले दो केस में क्या होगा? एक्टिवेशन होगा। एक्टिवेशन का मतलब क्या है? वहां से रिजल्ट का संबंध बनेगा, डायरेक्ट संबंध बनेगा। दूसरे केस में क्या होगा? उनका संबंध नहीं बनेगा रिजल्ट का, लेकिन वे वे रिजल्ट में अप एंड डाउन करने की क्षमता रखते हैं dasha लॉर्ड को डिस्टर्ब करके, अगर आप उनको पसंद नहीं रखेंगे तो। थर्ड केस में। अब फोर्थ केस में क्या है? dasha लॉर्ड के साथ कौन बैठा है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है। अगर dasha लॉर्ड के साथ कोई नेगेटिव प्लैनेट बैठा है, ठीक है, तो dasha लॉर्ड आपका पीड़ित हो गया। उसके बाद मैंने बोला dasha लॉर्ड का संबंध राहु केतु शनि मंगल से किसी भी तरह से ऊपर चारों में, भले वो जहां बैठा है उधर, या जिस नक्षत्र में है नक्षत्र से, या जिस घर का स्वामी है वहां पे कोई है, या फिर उनके साथ, इन चारों से बनता है, तब भी तब भी ये दिक्कत की बात है। अब ये दिक्कत की बात क्यों है? क्योंकि ये भी दिक्कत देंगे, ये भी उसको पीड़ी पीड़ा देंगे, राइट। नेक्स्ट स्टेप, dasha लॉर्ड पे किसकी दृष्टि है?
एग्रीड? अब मेरा एक छोटा सा सवाल है, dasha लॉर्ड पीड़ित होने के कई रास्ते बन गए, राइट?
हाँ जी।
राइट, dasha लॉर्ड पीड़ित होने के मेरे पास कई रास्ते बन गए, लेकिन अगर मैं dasha लॉर्ड को डेली डिटॉक्सिफाई करता रहूं, हर वीक डिटॉक्सिफाई करता रहूं, तो जो भी ये टॉक्सिन्स आएंगे, जो भी तीर आएंगे, उसको झेलने की उसके पास ताकत आ जाएगी।
हम्म।
नंबर एक।
हम्म,
नंबर दो, देखो ये तीनों केस में देखो dasha लॉर्ड को हमें दो तरीके से काम करना है। एक, वो कहाँ बैठा है, वो किसका स्वामी है, किस नक्षत्र में है, ये पहले तीन। इसके लिए तो उसे हमें कहीं ना कहीं सेटल करना पड़ेगा। सेटल का मतलब है कि वो मेरे साथ काम करे। उसके बाद नेक्स्ट तीन में क्या है कि dasha लॉर्ड को कोई तकलीफ दे रहा है, राइट? मतलब पहले दो में पहले दो में उसको सेटल करना और बाकी के चार में उसको कोई तकलीफ दे रहा है, उसका नक्षत्र स्वामी उसे तकलीफ दे सकता है। क्योंकि देखिए नक्षत्र कैसे काम कर रहा है मैंने आपको बताया था, पहले नक्षत्र, उसके बाद राशि, उसके बाद प्लैनेट, राइट? अब जो प्लैनेट एक्टिव हुआ है, उस प्लैनेट ने उस राशि को, उस हाउस को एक्टिव कर दिया है। पीछे से एक नक्षत्र है जो एक एनर्जी फेंक रहा है, it can be negative, it can be positive. लेकिन अगर dasha लॉर्ड ही वीक हो गया तो जो एनर्जी पीछे से आ रही है वही एनर्जी लेके वो आपके पास पहुंचेगा। सिमिलरली dasha लॉर्ड राकेशम के साथ बैठा हुआ है कहीं भी, फिर से dasha लॉर्ड उसके चंगुल में फंस चुका है, राहु के, केतु के, शनि के, मंगल में के, तो जो वो कहेंगे उसको उसको सुनना पड़ेगा। अब समझो मैं मधुसूदन जी के साथ बैठता हूँ, मधुसूदन जी बहुत ताकतवर है, मैं कमजोर हूँ, अगर मैं उनकी बात नहीं मानूं तो मैं दो थप्पड़ लगा देंगे, तो मुझे तो उनकी बात माननी पड़ेगी ना। जस्ट एन एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं भाई, अगर मैं उनके साथ हूं तो मुझे उनके हिसाब से चलना पड़ेगा। Same is the case with dasha, with other planet. तो किसी भी संबंध को, malefic इफेक्ट को रोकने के लिए मैं सबसे पहला रूल बोलूंगा, जो भी dasha लॉर्ड है उसको पहले स्ट्रेंथन करो, उसको पहले कंट्रोल करो। उसके लिए जैसे ही आप dasha लॉर्ड की fasting शुरू करते हो तो जो भी उसके अंदर टॉक्सिन्स भरे होंगे वो डिटॉक्सिफाई होने लगता है। नेक्स्ट स्टेप हम बोलते हैं मंत्र। मंत्र का मंत्र का संधि विच्छेद कौन करेगा? कोई है जो कर सकता है यहाँ पे? एनीबॉडी?
No sir.
Sir I think it's मन का तंत्र।
हाँ, मन प्लस अंत, मतलब कहने का मतलब है जिसका संबंध मंत्र से, एक ऐसा यंत्र जिसका संबंध मंत्र से, और वो कैसे निकलेगी?
तंत्र। हम्म, हम्म।
एक ध्वनि से निकलेगी। ठीक है, देखिए रेमेडीज कई है, रेमेडीज कई है, इसमें कलर थेरेपी भी आती है। मैं आपको इतनी रेमेडीज बता दूंगा आपने सुना भी नहीं होगा। यंत्र कैसे काम करते हैं, यंत्र बनाना कैसे, मैं वो भी सिखा दूंगा आप लोगों को। लेकिन होता क्या है कि उसको बनाने के पीछे कंसेप्ट समझ में आ गया तो आपके लिए इजी है। यंत्र आप जनरेट करोगे, मंत्र मंत्र ही बनाए जाते हैं। मैंने खुद कुछ मंत्र जनरेट किए थे और वो काम भी किए, क्योंकि मंत्र जो होता है वो कहीं ना कहीं उस एक इष्ट से कनेक्टेड है, उस इष्ट की भी एक संख्या है। जब आप कोई भी मंत्र बोलते हो उस मंत्र के शब्दों की संख्या होती है। जैसे निर्वाण मंत्र बोलता हूँ उसमें नौ शब्द है, तो कुल मिला के देखा होगा आपने शायद इसमें बत्तीस या छत्तीस मंत्र शब्द है किसके अंदर, गायत्री मंत्र में आप देखोगे तो। तो इन शब्दों के पीछे भी रहस्य है। ये जो संख्या बनी है ना, इसके पीछे भी रहस्य है। कई बार आप जब मंत्रों का उच्चारण करते हो, ये कहा जाता है कि आप उसको ओम का उत्सर्ग मत लगाओ स्टार्टिंग में, ओम लगाते ही उसकी संख्या बदल जाती है, उसका कार्य करने की तरीका बदल जाता है। इसलिए ओम नमः शिवाय और नमः शिवाय ये दोनों अलग अलग मंत्र हो गए। कई केसेस में कहा जाता है ओम नमः शिवाय कहो, कई जगह पे कहा जाएगा केवल नमः शिवाय नमः शिवाय करते हो, क्योंकि एक्चुअल मंत्र नमः शिवाय है। और कुछ केसेस में जिनका चंद्र पीड़ित है, ये भी कहा जाता है ओम शिवाय नमः करो, राइट। हमने उस सर्ग को आगे के शब्द को पीछे ले लिया, लेकिन उसके काम करने का तरीका थोड़ा बदल गया। पहले वो कहाँ एक्ट किया, बाद में कहाँ एक्ट किया, अब उसका उसका रहस्य भी कुंडली से ही है। तो अब प्रश्न था कि कौन सी दशा malefic हो सकती है। कोई भी व्यक्ति एस्ट्रोलॉजी में, जिसको भी एस्ट्रोलॉजी का छोटा सा भी ज्ञान है, वो यही कहेगा छह आठ बारह की दशा malefic होती है। मैं गलत तो नहीं कह रहा हूं?
Yes sir.
सही है सर, हमारा यही हमारा यही नॉलेज है।
उसके बाद हाँ, उसके बाद कहा जाएगा उपचय भाव की दशा malefic होती है तीन छह दस ग्यारह।
ग्यारह।
उसके बाद बोलेंगे कि जो मार्केश होता है दो सात, उसकी दशा malefic होती है।
नौ सात।
फिर आपके पास बचा गया लग्नेश बचा, पंचमेश बचा, नवमेश बचा, चतुर्थेश बचा, दशमेश बचा। कुछ लोग ये भी कहेंगे कि लग्नेश अगर अष्टमेश भी है तब भी दशा malefic नहीं होगी, लग्नेश का संबंध छह आठ बारह से होगा तब भी दशा malefic नहीं होगी। ये भी तर्क है लोगों के। अलग अलग एस्ट्रोलॉजर अलग अलग तर्क लेके अपनी अपनी कंसेप्ट्स को सामने लेके बैठे हैं। लेकिन मेरा जो मानना है, जो मेरा अनुभव कहता है, मैं वो आपसे शेयर करूंगा। जो मेरा अनुभव कहता है based on my practical experience. हो सकता है आप में से कोई इसमें सहमत नहीं भी हो।
पहली बात, दशा को आइडेंटिफाई करते समय दशा को आइडेंटिफाई करते समय छह आठ बारह का है इसलिए डरने की जरूरत नहीं है, और एक पांच नौ का है इसलिए खुश होने की आवश्यकता नहीं। किसी भी दशा को आइडेंटिफाई करते समय इन छह आयामों को पहले देख लिया जाए, ठीक है। दशा लॉर्ड बैठा कहाँ है, दशा लॉर्ड के हाउसेस कौन कौन से है, दशा लॉर्ड किस नक्षत्र के स्वामी है, उसके मतलब किस नक्षत्र में बैठा हो। और एक पॉइंट था, दशा लॉर्ड किस नक्षत्र के स्वामी है, मतलब उसके नक्षत्र में कौन कौन से प्लेनेट बैठे, वो भी एक पॉइंट ध्यान में रखना है। ये मैंने यहाँ पे लिखा लिखना भूल गया, मैं वो भी लिख लेता, मुझे याद आ गया अभी। इस पॉइंट को निन्यानवे परसेंट लोग नहीं देखते, निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंट लोग, बड़े से बड़े एस्ट्रोलॉजर नहीं देखते कि दशा लॉर्ड के नक्षत्र में कौन सा प्लेनेट बैठा है। कोई आप में से देखता है?
No sir.
Anybody?
नहीं sir.
No sir.
नहीं सर।
दशा लॉर्ड किस प्लैनेट का नक्षत्र स्वामी है? क्योंकि हर प्लैनेट हर प्लैनेट के तीन नक्षत्र है। मुझे आप लोग को नक्षत्र याद करने की टेक्निक भी सिखानी है, सॉरी वो मैं वादा करके रह चुका है, एक सेशन लेना पड़ेगा उसका भी। क्योंकि जिस नक्षत्र जिस प्लैनेट का नक्षत्र स्वामी होगा वहां पे भी रिजल्ट देगा दशा लॉर्ड, वहां तो सीधा रिजल्ट देगा, डायरेक्ट रिजल्ट होगा, क्योंकि हम उस उस प्लैनेट को, जिस प्लैनेट का होगा उस प्लैनेट को हम भूल जाते हैं अक्सर, ठीक है। अब मैंने कहा कि ये छह सात पॉइंट को आपको डिस्कवर करना है, आप चाहो तो इसका स्नैपशॉट ले लीजिए, आपको ध्यान रहेगा। अब आपका दशा लॉर्ड फॉर एग्जाम्पल लग्नेश है, लेकिन वो लग्नेश इनमें से किसी पॉइंट से पीड़ा में है, तो क्या आपको अच्छा रिजल्ट दे पाएगा? आंसर है नहीं। आपका दशा लॉर्ड नवमेश है, पंचमेश है, लेकिन वो कहीं ना कहीं पीड़ा में हो, तब भी वो रिजल्ट नहीं दे पाएगा। दूसरी चीज, दशा लॉर्ड जिस हाउस में बैठा है वह हाउस आपका कहीं ना कहीं malefic है, क्योंकि उसका भी एक लॉर्ड होगा। वो जिस घर में बैठा है उस घर का भी एक लॉर्ड होगा, वो भी कहीं ना कहीं पीड़ित होगा। Try to understand. अब दिक्कत क्या बनती है कि दशा लॉर्ड जहां बैठा है वो वहां पे कंट्रोल कर रहा है, रिजल्ट जनरेट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आप उस रिजल्ट उस हाउस के हिसाब से बिहेव नहीं कर रहे। छोटा सा एग्जांपल देता हूं मैं। सिक्स्थ हाउस की दशा है, वो क्या कहती है? हमने लास्ट वीक सेशन लिया था शायद हफ्ते दस दिन पहले ही। सिक्स्थ हाउस क्या कहता है?
हाँ जी।
सर्विस का है सर।
सेवा ना सर।
सेवा,
सेवा करना,
डेली रूटीन। सेवा।
सेवा कहता है, सर्विस कहता है, और क्या कहता है?
अपने
Daily routine,
पशुओं का, एनिमल्स।
रूटीन को ठीक रखना।
Daily routine, daily routine,
repetition.
daily routine.
daily routine, daily routine, discipline, daily routine, daily routine, daily routine.
hmm.
जैसे ही कोई प्लैनेट सिक्स्थ हाउस में बैठा है, तुरंत आपका छह बारह का एक्सिस एक्टिव हो जाएगा। कभी भी ध्यान में रखना, जब भी प्लैनेट जहां बैठा है उसको अकेले नहीं लेना, उसको एक्सिस में लेना है।
हम्म। हम्म।
प्लैनेट फर्स्ट हाउस में बैठा है, वन सेवन एक्सिस। समझा रहा हूं मैं फिर से आपको ये बात।
हम्म।
प्लैनेट जहां बैठा है उसका एक्सिस चालू हो जाएगा आंख बंद करके।
जी।
प्लैनेट अगर यहां बैठा है वन सेवन का एक्सिस, ठीक है। प्लैनेट अगर यहां बैठा है, ठीक है, ये एक्सिस। प्लैनेट आपका यहां बैठा है, ये एक्सिस। प्लैनेट यहां बैठा है, ये एक्सिस। प्लैनेट यहां बैठा है, ये एक्सिस। प्लैनेट यहां बैठा है, ये एक्सिस। फिर से यहां बैठा, वापस यही एक्सिस। जब भी कोई प्लैनेट कहीं भी बैठा हो उसके एक्सिस एक्टिव करने हैं आपको। क्यों? अगर आपकी फिफ्थ हाउस की दशा चल रही है, फिफ्थ हाउस ज्ञान का घर है, एट या इलेवेंथ हाउस प्राप्ति का घर है, फिफ्थ हाउस बच्चों का घर है, इलेवेंथ हाउस बड़े भाई बहन का घर है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल बता रहा हूं। जैसे ही ये एक्सिस आपकी एक्टिव हो गई और आपने इनके कारक तत्वों को नहीं अपनाया, यही प्लैनेट जो यहाँ बैठा है आपको तकलीफ देने लगेगा। प्लस जो प्लैनेट है, प्लैनेट कितने टोटल नौ है, टोटल नौ प्लैनेट है, राइट।
जी।
वो नौ प्लैनेट में से जो भी प्लैनेट यहाँ बैठा होगा उसका खुद का भी एक स्वभाव है, हमें समझना होगा उस चीज को। उसका खुद का एक इनहेरेंट स्वभाव है। सूर्य का अपना स्वभाव है, राइट, सैटर्न का अपना स्वभाव है। उन स्वभाव को भी अगर आप अडाप्ट नहीं करोगे तब भी वो तकलीफ देगा। तो dasha लॉर्ड का malefic या तकलीफ कब देता है? रूल नंबर वन अगेन, जब हम जहां प्लैनेट बैठा है उस हाउस के हिसाब से और जो प्लैनेट खुद है उसके हिसाब से काम नहीं करते।
dasha lord आपकी कुंडली का मालिक है, आपकी कुंडली का प्रधानमंत्री है। प्रधानमंत्री की बात आप नहीं मानोगे तो क्या वो आपके आपसे खुश होगा? ये बताइए मुझे। आपको आपको शाबाशी देगा?
नहीं देगा,
नहीं देगा। सिंपल रूल, dasha lord का कहना मानना पड़ेगा। You don't have a choice. अभी तक इस बात से कोई असहमत है या कोई प्रश्न? फिर आगे बढ़े, अगले रीजन बताता हूं मैं, malefic कब होते dasha lord. यहां तक कोई डाउट?
कोई डाउट नहीं सर, बिल्कुल
नहीं।
क्लियर है सर।
परफेक्ट,
परफेक्ट।
बिल्कुल परफेक्ट।
अब कौन से किस किस प्लेनेट के कौन कौन से कारक तत्व है, क्या क्या है, ये हमने बीच में दो तीन सेशंस लेके काफी डिस्कशन किया था, ठीक है।
हाँ जी।
फिर हम चार्टिंग में जब आएंगे तब भी ये सब पॉइंट्स आएंगे ही आएंगे, मुझे पता है किस व्यक्ति को क्या करना चाहिए, इस व्यक्ति को क्या चेंजेस लाने चाहिए अपने लाइफ में, ठीक है। एक दिन में हम एक एक चार्ट ही कवर करेंगे, ठीक है। ये बेसिक रूल है। अब समझो आपकी दशा छह आठ बारह की चल रही है, व्यक्ति का ट्वेल्थ हाउस की दशा है, व्यक्ति विदेश में जाके बैठा है, व्यक्ति इन्वेस्टमेंट पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, व्यक्ति डोनेशन पे डोनेशन कर रहा है, क्या ये दशा उसके लिए malefic हो गई?
No sir.
No.
नहीं।
No sir.
Twelfth house का लॉर्ड, ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड, अब मुझे बताओ अगर उसके फोर्थ हाउस में बैठा है, ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड फोर्थ हाउस में बैठा है, फोर्थ हाउस हायर स्टडीज का है, फोर्थ हाउस आपके घर का है, वो घर पे अपने स्टडीज पे, हायर स्टडीज पे, इन्वेस्टमेंट पे इन्वेस्टमेंट किए जा रहा है, वो विदेश में जाके बैठा अपने घर पे, वह डोनेशन भी कर रहा है, अनाथ आश्रम में डोनेशन कर रहा है, पढ़ाई लिखाई को लेकर डो, डोनेशन कर रहा है, ये दशा उसके लिए संजीवनी बन गई है। अब आप उसका चार्ट देखोगे, आप बोलोगे ट्वेल्थ हाउस की दशा तेरी दशा खराब जा रही है, बोलेगा पागल हो गया है, मैं तो यार इस, इस दशा में पैसे पैसा छाप रहा हूँ, मेरा तो बहुत अच्छा चल रहा है। बोलेगा सब एस्ट्रोलॉजी ढोंग है, क्योंकि आपने ये नहीं देखा कि उसका बिहेवियर कैसा है, उसने अपने किस प्लेनेट को एक्टिव किया। अब आप बोलोगे एक ही समय पे पचास लोग पैदा हुए, ये बंदा उधर चला गया और आप लोग आगे क्यों नहीं बढ़ सके? सिंपल रूल ध्यान में रखना, सिंपल रूल ध्यान में रखना, उसने उस प्लेनेट को जो ट्वेल्थ का लॉर्ड था उसको उसने पॉजिटिवली यूज किया। किसी और ने किसी और ने ट्वेल्थ के या एट के लॉर्ड या सिक्स्थ के लॉर्ड को नेगेटिवली यूज किया। अगेन वो टेबल याद करो जो मैंने दिखाया था, बताया था आपको, छह आठ बारह के लॉर्ड कैसे बिहेव करते हैं, राकेशम की तरह, ठीक है।
राहु केतु। हम्म।
साथ ही साथ ट्वेल्थ लॉर्ड जिस प्लेनेट को इसमें से सिग्निफाई कर रहा होगा वो उसका भी उपाय कर रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मंगल होगा तो एक्सरसाइज करता होगा वो बंदा, जिमिंग करता होगा, वो जॉगिंग करता होगा, आपको पता ही नहीं है, मतलब उसका कार्मिक अकाउंट उससे हेल्थ से रिलेटेड था, इसलिए मंगल आ गया, देह देह कारक।
समझे कि नहीं? सैटर्न की अगर वो ट्वेल्थ लॉर्ड कोई भी प्लैनेट है लेकिन वो सैटर्न को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ट्वेल्थ लॉर्ड को भी वो जस्टिफाई कर रहा है बैलेंसिंग में, प्लस सैटर्न को भी कर रहा है। रिजल्ट क्या हो गया फिर से? पॉजिटिव। समझे कि नहीं? तो केवल लॉर्ड के उपाय करने से काम नहीं चलेगा, जब छह आठ बारह आते तो इनको भी देखना पड़ेगा। इसीलिए मैंने वो टेबल आपको दो दिन सेशन लिया था, सिखाया था। तीसरी चीज, किसी व्यक्ति की अगर third house, tenth house, first house, second house की दशा है, वह गलत नक्षत्र में बैठा हुआ है जो कि malefic है, ऐसे केसेस में आप क्या करोगे? ऐसे केसेस में बहुत ही दिक्कत वाली बात बन जाती है कि हमें remedy आवश्यक है। उधर उधर केवल बैलेंसिंग से काम नहीं चलता है। वहां पे हमारा थंब रूल dasha lord fasting plus मंत्र मिनिमम चाहिए। मिनिमम मतलब मिनिमम, इसके मेरे पास कोई चॉइस नहीं है। इसके बाद भी कई रेमेडीज आते हैं। वो प्लेनेट किसके साथ बैठा है, राहु के साथ बैठा है तो उसके इष्ट को पकड़ना है हमें। अगर नक्षत्र लेवल पे देखना, उस नक्षत्र का इष्ट कौन है, नक्षत्र के मंत्र आते हैं। कभी कभी जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि गंडमूल नक्षत्र के जो छह नक्षत्र होते हैं उसमें वो मैंने सिंपल उपाय बताया था, लेकिन उसमें मैंने आपको एक चीज और बताई थी, अगर किसी को याद होगा तो, कि उनके इंडिविजुअल नक्षत्र के मंत्र भी है, उसके मंत्र जाप भी किए जाते हैं,
जी, आते हैं, होते हैं।
राइट। और उस दिन जिस दिन वो नक्षत्र पड़ता होगा उस दिन फॉर एग्जाम्पल आपका दशा लॉर्ड आपका दशा लॉर्ड अनुराधा नक्षत्र में है।
जी।
अनुराधा नक्षत्र किसका नक्षत्र है?
शनि का।
शनि का।
हाँ,
शनि।
शनि शनि।
शनि का नक्षत्र है। अब मुझे बताओ, शनि के नक्षत्र अनुराधा नक्षत्र सत्ताईस दिन में एक बार आएगा।
हम्म,
उस दिन अगर आप अनुराधा नक्षत्र का मंत्र जाप करते हो, दशा लॉर्ड दौड़ने लगेगा, क्योंकि malefic इफेक्ट।
हाँ जी।
अब आपने क्या किया, पहले आपने क्या किया, पहली remedy क्या की, दशा लॉर्ड को स्ट्रेंथन किया। दूसरी remedy क्या की, अब जो पीड़ा है, जो पीड़ा देने वाले प्लेनेट है, अब उनको दूर करो remedy के स्टेप से। अब इसको पीड़ा कौन दे रहा था? अनुराधा नक्षत्र दे रहा था। तो अनुराधा नक्षत्र का मंत्र जाप अनुराधा नक्षत्र के दिन कर लो, महीने में एक बार कर लो, साल में तीन चार बार कर लो, हर तीन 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 महीने के बाद एक एक बार कर लो। एक संख्या डिसाइड कर लो, ग्यारह सौ ग्यारह, दस माला, इक्कीस माला, इक्यावन माला, और उसका हवन कर दो। वो शनि भी सपोर्ट करने लगेगा और आपकी गाड़ी दौड़ने लगेगी। तीसरी चीज देखो, ये रेमेडीज के टाइप से बहुत सिंपल तरीके से काम करते हैं। अब कोई कहेगा कि मैं केवल सुनता हूं, मधुसूदन जी आपसे एक क्वेश्चन था दो तीन दिन पहले आपने मुझे पूछा था, याद होगा तो। मैं साउंड लगा लेता हूं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी दशा चल रही है शनि की, आप बोलोगे मैंने एक ध्वनि में लगा दिया ओम शन शनिश्चराय नमः चल रहा है।
हम्म। हाँ।
अब मुझे एक चीज बताओ, ठंडे दिमाग से सोचो,
हाँ।
ये आपका मस्तिष्क है, ये आपके कान है, ठीक है, ये नर्वस सिस्टम है।
हम्म।
नर्वस सिस्टम में ये पीछे यहाँ पे कुछ पॉइंट्स होते हैं। बेसिकली नर्वस सिस्टम को कौन कंट्रोल करता है? बुध। एक पीछे की तरफ यहाँ होता है और एक आपके यहाँ पे बैक पे होता है।
हम्म।
अगर वो मेरे पास खुला होगा तो मैं आपको तुरंत दिखा देता हूँ। हमारा जो कंट्रोल है दो पॉइंट पे है, बैलेंसिंग पॉइंट, सबसे बैलेंसिंग पॉइंट जो इसे हम तुला बोलते हैं वो है। और उसके बाद तुला की ही शुक्र की दूसरी राशि कौन सी है, मुझे कौन बताएगा?
वृषभ, टॉरस।
वृषभ। सृष्टि के, हमारे शरीर का बैलेंस केवल शुक्र करता है।
फोर।
शुक्र, समझने की कोशिश करो, एक यहाँ पे करता है, ये पीछे की तरफ सी फोर सी फाइव पे करता है, और दूसरा करता है L four L five S one यहाँ पे। ये दो बैलेंसिंग पॉइंट है। ये राशि भी शुक्र की है और ये राशि भी शुक्र की है। सोचो, और शुक्र को तराजू दिया गया है, है ना वैज्ञानिक? ये सेशन मैंने शायद दूसरे तीसरे सेशन में ये सिखाया था आप लोगों को, याद आ रहा है कुछ?
जी जी।
चेक करा है।
अब आपने ध्वनि सुनी, वो ध्वनि यहां तक गई, यहां पे रिजल्ट आ रहा है, मन शांत हो रहा है। लेकिन जो एक सौ आठ मर्म स्थान है जो दिए गए हैं, कुछ ब्लड्स को जा रहा है, कुछ लंग्स को जा रहा है, कुछ कफ को जा रहा है, कुछ मसल्स को जा रहा है, अलग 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 जगह पे ये मर्म स्थान जो कनेक्टेड है, आप इन तक कहाँ पहुंचे? हीलिंग कहाँ हुई? डिटॉक्सिफाई कहाँ हुआ? जब मैं कहता हूं एक प्लैनेट जिसकी दशा चल रही है उसके तीन नक्षत्र है, वो तीन नक्षत्र शरीर में अन्य विभिन्न स्थानों पे हो सकते हैं। Try to understand, right?
जी।
आप केवल इस पार्ट को हील करने की कोशिश कर रहे हो जो कि चंद्र का कारक है। आप केवल चंद्र को देख रहे हो, दशा को आपने हीलिंग की ही नहीं सुन के। जब आप मंत्रों का उच्चारण करते हो, आप खुद करके देखो, ट्रायल लेना। जैसे मैं कहता हूं ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ये वाइब्रेशन, ये वाइब्रेशन, ये वाइब्रेशन मेरुदंड के थ्रू नीचे पहुंची, यहां से हाथों में गई, यहां से पैरों में गई। आप करके आजमा के देख लो, ये काम करता है, ये ऐसे ही काम करता है। जब आप खुद मंत्रों का उच्चारण करते हो, जब आप खुद मंत्रों का उच्चारण करते हो, तुरंत वो वाइब्रेशंस आपके बॉडी में विभिन्न जगहों पे जाने लगते हैं। इस चीज से कोई असहमत है तो प्लीज अभी के अभी आप ट्रायल करके देख लो, तुरंत लाइव। एक है सुनना, एक है बोलना। आपको लगता है कि
तो बस सुनते सुनते सुनने के साथ तो बोल भी रहे हैं हम तो।
मैं एक सजेशन कर दूंगा आपको, स्टार्टिंग में आपको मंत्र याद नहीं है तब तक आप सुनने के साथ बोलो, एक बार याद हो जाए, सुनना अलग करो, बोलना अलग करो। सुनने के साथ आप बोलो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो एक माला कम से कम जब आप सुबह स्नान करने के बाद आप दशानाथ का मंत्र जाप करोगे या फिर उससे संबंधित इष्ट का मंत्र जाप करोगे, वो आप भले स्लो ध्वनि से, एकदम शांत चित्त होकर के करो, लेकिन आप एक वाइब्रेशन से करो, कम से कम आपके शरीर तक वो वाइब्रेशन पहुंचे।
ठीक।
कुछ लोग कहते हैं कि मंत्रों का जो उच्चारण है वो केवल और केवल मानसिक करना चाहिए, वाचिक नहीं करना चाहिए। ये भी लोगों के अलग अलग तर्क है। ये कंसेप्ट आती है जब इसमें ये तंत्र विद्या विद्या का जब पार्ट आता है, तंत्र और मंत्र, वहां पे ये कंसेप्ट है। मानसिक मंत्र जो होता है वो ट्वेल्थ हाउस को डिनोट करता है, वाचिक मंत्र जो होता है वो एट्थ हाउस को डिनोट करता है। मानसिक मंत्र जो होता है वो आप क्या करते हैं यूजुअली खुले आंखों से या आंखें बंद करके, मैक्सिमम लोग आंखें बंद करके करते हैं, और आप एक इष्ट को कनेक्ट होने करने की कोशिश करते हैं। वहां पे आपकी आत्मा सूर्य और आपका मन चंद्र, इन दोनों को आप कनेक्ट कर रहे हो मानसिक मंत्र द्वारा। ये ट्वेल्थ हाउस अर्थात मुक्ति का कारक स्थान है। लेकिन जब आप जब आप इन भोगों की बात करते हो, बाकी के हाउसेस की, समझो बात को, चार त्रिकोण है, अर्थ, कर्म, मोक्ष। जब ये, ये मोक्ष त्रिकोण की बात करते हैं, वहां पे आप के, केवल मानसिक करोगे चल जाएगा। लेकिन वाचिक मंत्र कब आवश्यक हो जाता है? जब आपको यहां से भी कुछ प्राप्ति करनी हो, भौतिक प्राप्ति भी करनी हो। और भौतिक प्राप्ति में आपका शरीर भी है जो पंच तत्वों से बना है। जब तत्व तक आपको पहुंचना है तो आपको वाचिक करना है, और जब उस परमात्मा तक पहुंचना है तो मानसिक करना है। लेकिन आप तत्व तक पहुंच के, अर्थात वाचिक मंत्रों का उच्चारण करते हुए भी आप ट्वेल्थ हाउस तक पहुंच सकते हो, क्योंकि दोनों के तत्व सेम होते हैं। आप कभी भी ऑब्जर्व करो, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस का तत्व हमेशा सेम होता है। ये बात मैंने पहले भी आप लोगों को बताया हुआ है। किसी का भी चार्ट देख लो, यहाँ पे अग्नि तो यहाँ भी अग्नि होगा, यहाँ पे वायु तो यहाँ भी वायु ही होगा।
हम्म।
इसका मतलब क्या, ये भी सेम रास्ता है, दोनों रास्ते सेम है। लॉजिक समझो, logic. You are getting a point.
Yes.
हम्म।
मंत्र काम करते हैं, लोग उपाय करते हैं।
तो पर ये जो मंत्र, तो जो मंत्र बताया बताते हैं कि जो अ, दशा लॉर्ड का मंत्र जैसे किया, तो वो डेली करना है कि दशा लॉर्ड किसी दिन जैसे?
Daily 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 दो मिनट निकालना है, सिर्फ दो मिनट। चौबीस घंटे में दो मिनट आप निकाल सकते हो।
ठीक है।
चौबीस घंटे में दो मिनट आप निकाल।